हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। Welcome back to our youtube channel jkjobsinfo with a new video. Guys, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को SCRIBE करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलना। तो चलिए फ्रेंड्स, करते हैं वीडियो शुरू। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको पता है, class 4th का टेंटेटिव रिजल्ट आउट हो चुका है, काफ़ी टाइम हो गया इसको। और उसके बाद जो आपकी क्वेरीज आ रही थी, क्वेश्चंस आ रहे थे कि हमें Document Verification के लिए क्या समूह को बुलाया जाएगा, तो गाइज बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे नियर बाय 4 लाख कैंडिडेट्स ने अप्लाई करा था class 4th के लिए, ठीक है। लेकिन इतने कैंडिडेट्स को जो है Document Verification के लिए नहीं बुलाया जाएगा। यहाँ पे जो न्यूज़ निकल के आ रही है वो ये आ रही है कि 34,300 कैंडिडेट्स को ही Document Verification के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। Document Verification में आपको पता है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स, अगर नहीं पता मैं बता देता हूँ आपको। जब आपने फॉर्म अप्लाई किया था उसमें आपने 10th जो है मेंशन किया था कि आपकी क्वालिफिकेशन 10th है, कुछ लोगों ने 12th किया था और मैक्सिमम 12th तक ही था। तो आपको मार्क्स कार्ड, ठीक है, ये आपको अपने ओरिजिनल लेने होंगे, साथ में इसके बाद ज़ीरोक्स कॉपीज़ भी लेनी होगी, क्योंकि, अ, जब jkssb जब Document Verification करता है तो बहुत ही स्ट्रिक्ट तरीके से करता है, ठीक है। क्योंकि आप जान सकते हो यहाँ पे जो रेशो लिया है इन्होंने वो लिया है वन इज़ टू फोर का, यानी कि आपको पता है 8,575, अ, जो वैकेंसी है और इसके लिए इन्होंने 34,300 कैंडिडेट्स को बुलाया है Document Verification के लिए, क्योंकि इसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स, अ, जिनका मेरिट अच्छा भी होगा, लेकिन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में अगर उनको कोई भी प्रॉब्लम आती है, जैसे मैं बता देता हूँ कि, अ, jkssb ने पिछली बार क्या किया था, बहुत सारे कैंडिडेट्स के नेम पे, जैसे फादर्स नेम होता है, ठीक है, अ, फादर्स नेम आ गया, तो वो मैच अगर नहीं किया डॉक्यूमेंट्स अकॉर्डिंग टू डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, किसी, अ, मार्क्स कार्ड पे कुछ है और आपकी, अ, डोमिसाइल या स्टेट सब्जेक्ट पे कुछ होगा, तो वहाँ पे इन इन छोटी-छोटी चीज़ों को jkssb बहुत बारीकी से दिखता है, अ, डेट ऑफ बर्थ को दिखता है, ठीक है। उसके बाद आपके मार्क्स जो आपने मेंशन करे हैं वो भी दिखेगा, ठीक है, कितना रेशियो रहा, कितनी परसेंटेज रही आपके मार्क्स की, जो भी आपने फॉर्म फिल करते हुए दिया है। jkssb ये देखता है कि क्या वो आपने इन्फॉर्मेशन करेक्ट दी है या नहीं दी है, ठीक है। तो Document Verification बहुत ही स्ट्रिक्ट तरीके से, तरीके से jkssb करता है, ठीक है। अगर, अ, आपका कोई क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछना, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर 100% दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे वन इज टू फोर का रेशो लिया है jkssb ने, यानी कि टोटल, अ, three thousand, अ, 34,300 कैंडिडेट्स को ही Document Verification के लिए बुलाया गया है, ठीक है। तो गाइस ये आपने क्वेश्चन पूछा था कि कितने कैंडिडेट्स को बुलाया गया, तो मैंने आप मैंने इस वीडियो में चाहा कि आप तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँचे। अपने डॉक्यूमेंट्स करेक्ट करके लीजिए पूरे ए टू जेड तरीके से, मार्क्स कार्ड ओरिजिनल, अपनी डोमिसाइल सर्टिफिकेट, उसके बाद जो भी कैटेगरी है आपकी उसकी सर्टिफिकेट लीजिए, ठीक है। तो इन डॉक्यूमेंट्स को करेक्ट करके जाइएगा, ठीक है, क्योंकि बहुत ही टाइम कम टाइम मिलता है। जैसे ही selection list आउट होगी और Document Verification के लिए इतने कैंडिडेट्स ऑब्वियसली बात है बुलाया गया है, तो अपने डॉक्यूमेंट्स करेक्ट करके लीजिए। इसके रिगार्डिंग कोई भी update आएगी तो मैं सबसे पहले आप तक पहुंचाऊंगा। तो चैनल को SUBSCRIBE करें। मिलते हैं नए वीडियो में। Till then bye bye, take care.